नमस्कार दोस्तों, Health Tech चैनल पे आपका स्वागत है प्रेंट्स आज की वीडियो में हम आपको इलको बेन ड्राफ के बारे में जानकारी देंगे जो की एक होमियो पैथिक दवा है, बहुत ही मसूर दवा है तो जानेंगे इस वीडियो में इसके यूजेश के बारे में इसको करसे इस्तिमाल करना है इसके डोस के बारे में इसकी मार्केट प्राइज, साइड इफेक्ट इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे तो फ्रेंट्स वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको इलको बेन ड्राफ के बारे में अच्छे तर से जानकारी मिल सकें तो इलको बेन ड्राफ जिसकी मार्केट प्राइच 3600 रुपे है और ये कमबो पेग में आता है चार फाइल रहती है इसमें और इसको न्यू लाइफ लेबोर्टरीज टाइबेट लिम्टेट कमपनी के तोरह बनाया जाता है तो आईए जानते हैं इसके फायदे के बारे में तो इसका इस्तिमाल नसा को छुड़ाने के लिए किया जाता है नसा चाहिए किसी भी प्रकार का हो इलकोल का नसा हो शिग्रेट गुटका तमबाकू यह सब जो नसा है उसको छुड़ाने के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है बहुत ही बेहतर रिजल्ट है इस ड्राप का और बहुत ही मसूर है तो आज कल बहुत सी महिलाएं परेसान रहती हैं जिनके घर के सदस से रोज इलकोल का इस्तिमाल करते हैं या इलकोल के अलामा गुटका, तमबाकू, पान, शिग्रेट इन सब का इस्तिमाल करते हैं तो वो चाहती है कि किसी भी प्रकार से इनको छोड़ दें तो उनके लिए ये बहुत ही फायदे मंद ड्राफ है तो वो इसका इस्तिमाल कर सकती हैं इसको इस्तिमाल करने से ब्यक्ति में सराब पीने की बार बार जो इच्छा होती है वो कम होते होते समाप्त हो जाती है लंबे समय से नसा करने के कारणर शरीर में जो टाक्सिस जमा हो जाता है उसको भी ये बाहर निकाल देता है जिससे की स्वास्थ फिर से ठीक हो जाता है मांसिक की स्थिती ठीक हो जाती है और नसे की करनर जो सरीर में नुक्सान हुआ रहता है वो भी ठीक हो जाता है इसको इस्तेमाल करने से मांसिक की स्थिति इतनी मजबूत हो जाती है कि व्यक्ति नसा का विरोत करने में सक्षम हो जाता है और आईए जान लेते हैं एलकोबें ड्राप के डोज के बारे में जो कि बहुत ही महत्पूर है तो इसको 20-30 बूर, सुबह और साम एक गिलास पानी में डाल के दे सकते हैं इस ड्राप का सबसे बड़ा फायदा ये है कि इसको पानी में डालने के बाद भी पानी का स्वाद चेंज नहीं होता है जैसे सिंपल पानी होता है उसी तरह से इसका स्वाद रहता है भ्यक्ति को पता भी नहीं चलता है तो फ्रंस इस तरह से इसका इस्तेमाल करना है और आये जान लेते हैं कुछ सावधानियों के बारे में तो pregnant somens और bed feeding mother को इसका इस्तेमाल नहीं करना है जिन लोगों को कोई गंभीर बीमारी है या कोई दवा चल लए है उनको इसका इस्तेमाल अपने डाक्टर के परामर्स के अनुशारी करना चाहिए और इसको बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए तो ये सब सवधानिया है जो की ध्यान देना चाहिए और आए जान लेते हैं इसके side effect के बारे में तो ये एक homeopathic दवा है इसके side effect बहुत ही कम है अगर इसके side effect की बात करें तो उल्टी की समस्या हो सकती है अगर इसको लेने के बाद उल्टी जादा होती हो तो इसको बंद करके अपने डाक्टर से परामर्स ले लें और अगर इसके अलामा भी कोई समच्या होती हो तो इसको बंद कर दें तो फ्रेंट्स ये थी हमारी आज की जानकारी एलको बेंड राप के बारे में आचा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेयर करें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्काइब भी कर लें साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिपिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे